इस वक्त हम मौझूद हैं सीवन जनकपुरी में जहां पर कुड़ा, कुड़दान के अंदर नहीं, सड़क पर है इतनी गंदगी फैल लई है, यहां पर कुड़ा, यहां देखो, वहां देखो मौल, मलेडेरी इन सब को डिस्ट्रिबूट कर देगी, आप यहां पर दुकाने खोल लो और अपना कुड़ा सारा यहां फैक दो इसको सरकार खराब है, बहुत खराब हो रहा है, इतना खराब हो रहा है, समझ उन्हें आ रहा है दुरबाग के पुड़ाग हमने भारत की राज़ानी दिली में रहते हैं नमस्कार, मैं प्रकृति पालिवाल, इस वक्त हम मौझूद हैं सीवन जनकपूरी में जहां पर कुड़ा, कुड़दान के अंदर नहीं, सड़क पर है यहां पर रहा चलते आदमी को इस गंदिगी और बद्बू को सहन करना पड़ता है कैमरामैन से बोलूगे की कुड़े की देर की तरफ दिखाए कैसे सारा कुड़ा यहीं पर बड़ा हुआ है, गाए भैस सब यहीं से यहीं पर खाना ढूनती है, यहीं का खाना खाती है और इनी का दूद निकालके लोगों में बाटा जाता है आज हम लोगों से पूछेंगे, रहा चलते लोगों से पूछेंगे कि उनका इस कुड़े के देर के बार में क्या कहना है यहां से अगधा देखा जाने उत्तम नगर जाते पंकर यह सारे कच्रे ही कच्रे हैं इसके लाबा कुछ नहीं है कि नाख बंद करके जाना पड़ता है अब क्या बता है हर जगा देख रहे हैं यहीं स्तीती है बस और क्या बोलूँ काफी दिक्कत होता है ना बच्चों को गंदेगी नाक बंद करके जाना पड़ता है बहुत ज्यादा कुड़ा है इस एरिया में ता खासतर पर हो ज्यादा है जब से नाले खुले हुए ना बहुत ही ज्यादा है यह जगे-जगे में कुड़े पड़े रहते हैं बदू आने जाने में सबक्राइब कर लोट धीथ होते जावू जाम भेम लगते हैं दोबंगट तिन तिन गंटे चाम में खड़े हम रहते हैं तो क्या साब सपाय हो जाए तो अच्छी बात है हम लोग आने जाने जाए रहेगा रस्ते में ने चाहते हम रोड्स्त मोड़े फेके मिले लोड़ साप रहे हम तो यह चाहते हैं और बहुत थन्यवाद अर्विन केजी वाली दिल्ली में सरकार बनाने से पहले तुन्होंने अपने बच्चों के कसम खाए कि मैं दिल्ली में सरकार बनाऊंगा तो इमांदारी के राजनीती करूंगा और आज तमाम उनके उपर भरष् और ये कोई पारायक और ये कूडे का कोई धेर नहीं है ये चलता फिरता पीटाबलूटी का सड़क है नाले के साथ में नाला बुरा खुला हुआ है हजारों लोग इसकी बद्बू से बिमार पढ़ते हैं आने जाने वालोग इतनी तकलीब होती है और पीछे भी जाप कैम अगे पुण है दिल्ली का भारत की राजदानी दिल्ली के मुक्य मंत्री जेल में है और उनके जो मंत्री है और जेल में जो केजरीवाल है उसको बचाने का पुरा मतलब वकील कोट का चरीक चकर लगा रहे है पर जनता पे एक परशेंट भी कोई ध्यान नहीं देता सड़क और वजिराबाद के पास में इतने कोड़े का तरह में कोड़े का बेर खातम कर अन्यां तरह सब्रूब में कोई साबसाई नहीं आए और जो जो जुद करते हैं और डालते हैं एवन obsd की घाड़ियां ना सब्ध कि गाड़ियां आप देखो यह ठेड यह से पता जलता यह रिक्षेवाल्य नहीं उतार के जाते हैं सटकों पे वह फुद कुड़े का यहां पर डालके प्रदान मंत्री का वास है भारत की राजनीती दिली से होती है और यह कूड़ी का डिर सड़कों पे लगा के यह लोग जाहिर करते हैं कि दिली को को पूछने वाला नहीं है सिर्फ बिजले का और पानी का फ्री लालाज दे करके इनको जंता को मरने के हालात पे छोड़ दया कल भी एक बच्चे और एक मा की हत्या इसलिए हो गई वो केजिवा सरकार के मंत्रियों के लापरवाही कारण बच्चे का खुलावा नाला था उसमें मा बच्चे मतलब दोनो जो गंदगी का धेर है इनका सबसे बड़ा कारण तो खुद हम है हमसे बड़ा तो कोई है ने हम जीतना भी आते हम डालते थे एंशीडी वाले वीचारे कूड़ा उठाण कसूर कितना हम उनको देंगे लेकिन उससे ज़्यादा कुछ एमसीडी का कुछ का कुछ एमेले का और सबसे ज्यादा यहां पर यह आवारा पशू का जो सिस्टम है यहां पर बैठ जाएंगी गाए इधर बैठ जाएंगी गाए इन गाय वालों पर कोई कारवाई नहीं होती है सबसे बड़ा इश्वा यहां पर इतने अक्सिडेंट हो जाते हैं गायों की वज़े से कि जि ने भी बीट वाले भी सारे सब का मिला जूला है ना वरना यह कुछ नहीं हो सकता है यहां पर दो मिंट का काम है अगर करना चाहें तो लेकिन जान के हो रहा है यह सब कुछ तो मेरी रिक्वेस्ट है दिली सरकार से भी एंसीडी से भी और जो यहां के ऑफिसर है दीपक अहुजा यहां से काउंसलर है जनक पूली से और राजपूद जी है वो है इनका कोई दातिवनी आते हैं फोटो खिचाते हैं बस एक चीज दिखा देंगे गाड़ी बरवा के फोटो खिचवा के फिर नो तो ग्यारा तो मेर यह रिक्वेस्ट है कि कोशिश करें कि जनता को परिशन ना करें वह देखो वहां पर गायें बैठी है आप बिल्कुल देख लो अब युदर आगले चोराहे पे मिलेंगे यहां पर कम सगम 17 सी अवेड एरिया है जो यहां पर जीना मुस्किल करते हैं पीछे भी एक विचा और चयाय श्रून आफ सोचल क काव और कुडं को सागा फिर दूर हमारे अंदर जाता है Haynes सदर्ड करेंव हमारे उनकी और पीरें हम sequुद फैरे हम तो जे लेंगे बच्चे-पीरें तो इस नहीं को आतों अभी नहीं पाएगी अभी नई नई हमारी नई सांसद बनी है कमल जी शहराओद किरपागर के ये मीडिया न्यूज उनको भी आप दिखाएं तो जड़ा कुछ शायद कुछ हो सके से 1980 से रह रहा हूँ जितना गंद अब मैं देख रहा हूँ इतना दिल्ली में कभी गंद नहीं था मैं 1980 से हूँ यहाँ प्रोपर मैं संदीब गुडियाल शिक्षा में नेंजो से पिछले कई दिनों सम्द देख रहे हैं यहाँ पर कूड़े का खत्ता वहाँ पर लाइन पूरी अब आगे तक बढ़गी है यह सारा कूड़ा अब आपको बताते हैं इस बारे में यह खत्ता और जनकपुरी में भी हैं पर सब्सक्राइब करते हैं यहां पर दुकाने खोल लो और अपना कूड़ा सारा यहां फैक दो तो इसी वज़े से यह कूड़े की जो इसकी लिमिट थी उससे एक्सेस कूड़ा रहेगा तो रोड़े भी आएगा और बिम्यारे भी फैलेगी तो यही में कारण है यहां पर त लिप्री हो जाता है तो कई बाइक वाले गिरते कई यह एक्सिडेंट होता है इस कूड़े के चक्कर में कई बार जैसे गाईयां वहां बैठी है ट्राफिक जाम होता है साम को आप यहां से निकलने में एक गंटा लगा दोगे एक गंटे गंदर कितना पॉलूशन कितना प पब्लिक लाती है उसमें हमें यह नहीं देखना चाहिए कि यह सेंटर की है यह अपने स्टेट की है यह दोनों का दैतु है कि इसा सफाई करे हमने वोट दिया है अपनी सफाई के लिए हमारे अपनी सुविधाओ के लिए एक और चीज मैं कैमरा मैन को कहूंगे यहां देख सकते हैं यहां पर दूद की थेलियां यहां पर पड़ी हुई है यही गाएब है जो यहीं से दूद पीती है उन्हीं का दूद निकाल कर घूम फिरके वो यहीं आ रही है यहां पे चारों दिशाओं में घर है इस तरफ मेरे राइट साइड पर देखते हो यहां पर लोगों के जी रहे होंगे नियुक्त करते नहीं है और पूरे रोड पर आजाता वहां तक पहुंचता मेडम यह तो हैपको सरकार खुराब है बहुत खुराब हो रहा हुए इतना खुराब हो रहा है समझ मुन्ने आरा है पढ़े वीच रोज में कुड़ा उठते हैं यहां परिया से हां एक मैना से ज़्यादा हो गया अब बताओ पहले कि सरकार पढ़िया था कि बहुत रखता था डबा रखता था तो उसमें डाल दिया देता था तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर लोगों को कितिनी दिक् पर सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बैला एकन